And welcome. Way maker में आपका स्वागत है। मैं हूं वानी बासित और मैं आपके लिए लाया हूं लॉटरी का फोर्थ पार्ट। लॉटरी चैप्टर लिखा है MunshiPremchand ने। बहुत इंटरेस्टिंग स्टोरी है, बहुत ही मज़ाहिया स्टोरी है और सबक आमोज भी है। तो पिछले पार्ट में हमने देखा था कि कैसे उसने उन्होंने लॉटरी की टिकट खरीदी थी, बाइक की थी, कि कैसी कैसी उनको डिफ़िकल्टी का सामना करना पड़ा। और हमने ये भी देखा था कि वो कैसे ख्याली पुलाव खा रहे थे, उनके क्या मंसूबे थे। जैसे कि विक्रम कहता था कि मेरा जो सपना है, मेरा जो ड्रीम है, मैं कि उसको वर्ल्ड टूर पर जाना है। एंड सेकंड चीज़, और उसको एक बड़ी बड़ी लाइब्रेरी बनानी है अपने एरिया में। जैसे हमने स्कूल टीचर कहता है कि मुझे भी अपने कुछ मसाइले हैं, हमें हम एक मनी लेंडिंग बिजनेस शुरू करते हैं। तो ऐसे कुछ इनके सपने थे। तो फिलहाल आज हम आज के मौजू पर आते हैं, तो शुरू करते हैं। One day the subject of marriage came up during our conversation. तो स्कूल टीचर कहता है, जो नरेटर है इस स्टोरी का, वो कहता है कि एक दिन हम इसी सिलसिले में शादी की बात आ गई हमारी, आ, क्योंकि ये हर रोज़ मिलते थे, आ, हमेशा क्या कर रहे थे, डिस्कस लॉटरी के बारे में डिस्कस करते थे। बट इन्होंने इस टाइम क्या डिस्कस किया, इन्होंने इस टाइम शादी ब्याह के मामले में डिस्कस किया। Okay, Vikram said with philosophical profundity. तो जो विक्रम था और उसने होशियारी से बोला, क्या बोला विक्रम ने, brother I want to steer clear of marriage, कि भाई मैं शादी ब्याह से चिढ़ता हूँ, मुझे बहुत ज़्यादा नफरत है इन चीज़ों से। It only burdens one with unnecessary worries. तो इससे क्या होता है, इसे खामखा की परेशानी लेनी पड़ती है। A huge amount of money is wasted in satisfying the whims and fancies of one's wife. तो बहुत ज़्यादा खर्चा होता है इस शादी ब्याह के मामले में और अपनी बीवी की वो डिमांड्स पूरे करने में बहुत ज़्यादा तकलीफ़ें उठानी पड़ती है, बहुत ज़्यादा पैसे खर्च होती है। और मैं कहता है कि मैं फजूल खर्ची के ख़िलाफ़ सख्त हूँ। I opposed his argument. मैंने स्कूल टीचर कहता है कि मैंने विक्रम की बात को टोका, मैंने आर्गूमेंट किया। यस that is true, हाँ आप ठीक हो, but then as long as one does not have something to share one's joys and grief with, what is the point of life. देखो यार, जब तक आप किसी के साथ अपना दुख और दर्द या गम और खुशी नहीं बांट सकते या उसमें शरीक हो सकते हो, तो जीने का मज़ा क्या है, तो ज़िंदगी का मकसद क्या बन सकता है। जब आप आ, जब आप अपनी ज़िंदगी अपनी खुशी को किसी के साथ बांट नहीं सकते या अपने गम को किसी के साथ बांट नहीं सकते। I am not averse to the institution of marriage. मैं मैरिज के, के ख़िलाफ़ नहीं हूँ नहीं हूँ मैं शादी ब्याह के मसले मसलों के ख़िलाफ़ नहीं हूँ। But I would like a partner, but मैं ऐसा बट मैं ऐसा पार्टनर चूज़ करना चाहता हूँ who will stay with me until I breathe my last. जब तक मैं मरूँ, जब तक मैं अपनी आखिरी सांस तक वो मेरे साथ रहे, मैं ऐसे पार्टनर को तरजीह देता हूँ। And no one other than her can fill that slot. तो उसके उसके बजाय, तो उसके बगैर ये कोई नहीं कर सकता है। किसके बगैर? हर इस, हर किसकी तरफ इंडिकेशन है? हर है वाइफ की तरफ इंडिकेशन। तो मीन्स ये कहता है कि मैरिज इंसान इंसान के लिए ज़रूरी है, मतलब सोशल लाइफ के लिए, आ, इंसान के सोशल लाइफ के लिए मैरिज बहुत ही ज़्यादा मायने रखती है।
फैसियसली, विक्रम ने इसे चालाकी से जवाब दिया। Anyway everyone has their own point of view. कोई बात नहीं है भाई, सबके अपने अपने राय होती है, सबको अपने अपने आइडियाज़ होते हैं। Congratulation on finding a wife, आपको बहुत ज़्यादा शुभकामनाएं, आपको बहुत ज़्यादा मुबारकबाद। किसमें? आपने एक वाइफ वाइफ ढूंढी है। तो ये कि इसे इनडायरेक्टली ये इसको टॉन्ट करता है। वो क्या क्यों करता है? क्योंकि स्कूल टीचर कहता है कि मेरी बीवी ऐसी होनी चाहिए, वैसी होनी चाहिए, उसके ऐसा कैरेक्टर होना चाहिए जो वो लॉयल होनी चाहिए, वो मेरे मरने के दम तक मेरा साथ देना चाहिए, मेरे खुशी और गम में वो शरीक होनी चाहिए। तो इसीलिए इसको ये टॉन्ट करता है और कहता है follow her around like a dog. तो आप जब आप शादी करोगे तो आप आपको अपनी बीवी का कठपुतली पुपेट बनोगे आप अपनी बीवी का, आपको इसके हर एक चीज़ माननी पड़ेगी, हर एक बात आपके उसके माननी पड़ेगी। इसी को कहते हैं follow her around like a dog. And consider your children the biggest bounty from God. और जो आपके बच्चे होंगे तो इसको समझोगे खुदा की सबसे बड़ी नियामत आप अपने फिर बच्चों को समझोगे। I will remain a free man, मैं आज़ाद आदमी रहना चाहता हूँ। आज़ाद, यहाँ पे आज़ाद मीन्स क्या है? फ्री मीन्स यहाँ पे है कि मैं शादी नहीं करना चाहता हूँ, मैं अपनी ज़िंदगी में और किसी को बर्दाश्त नहीं कर सकता। Will go wherever I please, जहाँ मुझे मर्ज़ी है वहाँ मैं जाऊँ। And come back whenever I feel like, और जब मेरी मर्ज़ी है वापस आने की तो मैं आ जाऊँगा, कोई रोकने टोकने वाला नहीं हो, कोई क्वेश्चन करने वाला नहीं हो। I don't want watchman to sit and guard on my head all the time. तो मैं किसी आ, मैं अपनी ज़िंदगी में कोई वॉचमैन नहीं रखना चा, चाहता हूँ जो मेरे ऊपर ट्वेंटी फोर इंटू सेवन नज़र रखता हो। Okay, if you are a little late returning home, अगर आपको थोड़ी सी भी देर होगी घर आने में, you will have to give an explanation to the question, तो आपको बहुत सारे क्वेश्चनों का जवाब देना पड़ेगा। Where were you all this while, आप इतनी देर तक कहाँ थे और क्यों थे, इतनी देर क्यों हो गई, ऐसे ऐसे क्वेश्चन आपको आ, पूछे जाएंगे। You sit up outside the house and you have to answer the query. और अगर कभी आपने बाहर बाहर गए तो आपको बहुत ज़्यादा क्वेश्चनों का जवाब देना पड़ेगा, आप क्यों जा रहे हो, कहाँ जा रहे हो, okay, where are you off to. And if uh, due to unavoidable circumstances your wife also accompanies you, then the only option you are left with is to drown yourself. अगर कभी कब अगर आप कभी बाहर निकले तो बदकिस्मती से आपके आपके बीवी का मूड बन गया कि उसको भी आपके साथ जाना है, तो इससे बेहतर है खुदकुशी करना, इससे बेहतर है मर जाना। क्योंकि यह समझा जाता है कि ये समझ विक्रम समझता है कि ये ये एक बड़ी सी सज़ा है ये शादी करना, इससे इंसान क्या है बंद हो जाता है, इसमें एक वो अपनी जो ज़िंदगी फ्रीली वो गुजार नहीं सकता है। ये किसका व्यू व्यू पॉइंट है? ये विक्रम का व्यू पॉइंट है। No brother, I have no sympathy for you at all. मेरे भाई मुझे आपसे इस चीज़ में कोई सिंपैथी नहीं है। कौन कहता है? विक्रम कहता है स्कूल टीचर से। किस बारे में इसको सिंपैथी नहीं? शादी ब्याह के बारे में। ये कहता है क्या, ये इसे कहता है कि मैं अगर अगर आप मेरी सलाह मानोगे आप शादी मत करो, क्योंकि आपको ऐसे ऐसे सिचुएशनों से आपको गुजरना पड़ेगा। If the children fall sick you rush to the homeopathic doctor. तो अगर आपके बच्चे बीमार हो गए तो आपको हकीम के पास दौड़ना पड़ेगा। And as you as soon as you grow old, और जब आप बूढ़े हो जाओगे, they will start cursing you, तो वो आपसे नफरत करने लगेंगे, वो आपसे चिढ़ जाएंगे। टू कॉक्सिंग मीन्स चिढ़ जाना। To move out so that they can make merry. वो आपको मतलब वो चाहते, वो हर रोज़ यही दुआ मांग मांगते होंगे कि ये कब मर जाएगा, ये कब मर जाएगा, क्योंकि कब वो बोलेंगे जब आप बहुत बेकार हो जाए, जब आप बूढ़े हो जाएंगे तो आपके बच्चे कहेंगे ये कब मर जाएगा, ये ये यहाँ से कब दफ़ा हो जाएगा, तो ताकि हम अपनी अपनी ज़िंदगी खुशी खुशी गुजार सकें। Okay, they will look for an opportunity even poison you. वो कोई कसर नहीं छोड़ेंगे, उन वो वो मौके की तलाश में रहेंगे कि आपको वो आ, जहर देने जहर देंगे। You and then later make pretence that you are suffering from cholera. और ये बहाना बनाएंगे और ये और ये बात लोगों को बोलेंगे इसको क्या हुआ था, इसको कॉलरा हुआ था। I don't want to fall into the trap. मेरे भाई मुझे माफ़ करो, मैं इस जेल में मैं इस आ, जेल में नहीं पड़ना चाहता हूँ, मैं इस साजिश में नहीं पड़ना चाहता हूँ।
came in. तो इसी सिलसिले में कौन आती है यहाँ पे? कुंटी आती है। कुंटी कौन होती है? She was Vikram's younger sister and was around eleven years old. Kunti Vikram की छोटी बहन बहन थी और वो कितने साल की थी उस टाइम? ग्यारह साल की। She was studying in sixth standard and used to fail regularly. वो छठी जमात में पढ़ रही थी, सिक्स्थ क्लास में पढ़ रही थी और लगातार फेल होती जा रही थी। She was quite perky and loud. वो बहुत ज़्यादा शरारती, वो बहुत ज़्यादा शोर मचाती थी। She opened the door with such great force that both of us jumped up in alarm. और जब वो जब उसने दरवाज़ा खोला, इतनी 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 फोर्स से उसने दरवाज़ा खोला कि हमने आ, हम घबरा गए, हमें बहुत ज़्यादा डर लगा जब उसने, क्योंकि उसने बहुत फोर्स से वो दरवाज़ा खोला था।
Vikram said rather crossly, तो विक्रम ने इसे टोका, you are naughty Kunti, अरे कुंटी आप कितनी बदतमीज़ हो, आप कितनी तेज़ हो, शरारती हो। Who asked you to come here, वो आपको किसने बोला था कि यहाँ आने का। Kunti scanned the room like an investigative police officer policeman and said, तो कुंटी जो आ, कुंटी इस रूम का एक कोना कोना छाप रही थी, जैसे कि वो एक आ, पुलिस ऑफिसर हो, छापे पे आया हो, तलाशी करने आया हो। एंड सेड, और बोलने लगी, what do you what do you two talk about after shutting yourself in this room. अरे भैया आप यहाँ यहाँ इस रूम में हर रोज़ क्या कर रहे हो, जो आ, आप दरवाज़ा बंद करके आप यहाँ पे क्या खुसर फुसर कर रहे हो। Every now and then you come to sit here, जब भी मैं देखती हूँ मैं आपको यही पा इसी कमरे में पाती हूँ। You never go out for a stroll or to watch a performance, maybe you are engaged in some sort of black magic. मैं आप चलो जैसे जैसे बाकी लोग बाहर हैं, का, काम काज कर रहे हैं या खेल कूद रहे हैं या कुछ बातें या लोगों से घुल मिल रहे हैं, आप भी जाओ, आपको क्या मसला है। मुझे लगता है आप कोई आ, आप कोई ब्लैक मैजिक कमाते हो, आप कोई काला जादू यहाँ पे कर, करते हो। Vikram shook her shook her by the neck and said, तो विक्रम ने इसका इसकी गर्दन पकड़ी और उसको शोक किया और बोला, you are doing black you yes we are doing black magic to ensure you to get a husband who hits you with a belt five thousand times every day. हाँ कुंती आपने सच बोला कि हम यहाँ पे काला जादू कर रहे हैं, काला जादू कमा रहे हैं, हाँ हम कर रहे हैं, और ये कर रहे हैं कि आपको ऐसा शौहर मिले जो आपको आ, दिन में बेल्ट से कितनी बार मारे, पाँच हज़ार बार मारे। ये टाइप की एक कर्ज करते हैं कि आपको ऐसा शौहर मिलना चाहिए जो आपको बहुत ज़्यादा मारता हो। Clung to his back and said, तो कुंती ने अपनी कमर हिलाई और कहने लगी, I will marry someone who wags his tail before me, मैं ऐसे शख्स से शादी करना चाहती हूँ जो मेरा पालतू हो। Wags his tail before me means किसी को पालतू बनाना, जैसे हम कुत्ते को रोटी डालते हैं और कोई वो अपनी टेल को घुमाता है, ओके, उसी इसी को कहते हैं कि जो मेरे आगे पीछे घूमता हो, मे, मेरी जी हुजूरी करता हो। I will throw crumbs of sweet meats to him and he will lick them, और वो मेरे टुकड़ों पे पलना चाहिए, यानी कि उसको मैं जोरों का गुलाम बनाना चाहती हूँ। If he tries to act smart with me, अगर उसने थोड़ी सी भी चालाकी दिखाई, I will slap him hard, तो मैं उसे बहुत ज़्यादा मारूंगी। I oh sorry if mother wins the lottery, अगर मेरी माँ ने लॉटरी जीती। I hope she gives me fifty thousand rupees from it. तो अब वो कितना मुझे देगी? वो मुझे देगी पचास हज़ार रुपये। That is that, हाँ वही है। And I will be content, और मुझे उम्मीद है। I pray to God twice every day for mother. मैं माँ के लिए दिन में दो बार प्रार्थना करती हूँ। She says that the prayers of unmarried girls never go unanswered. देखो जो वो उसकी उसकी माँ कहती है, किसे कहती है? कुंटी से कहती है कि जो अनमे जो कुंवारी लड़कियाँ, जो दोशीज़ा हैं, उनकी जो प्रेयर्स है वो कभी रद्द नहीं होती है। उनकी आ, उनकी जो प्रेयर वो कभी अनआंसर्ड नहीं होती है, वो हमेशा कबूल होती है। I have a feeling that mother will surely win the lottery. और मैं गवाही देती हूँ और मैं श्योरली कहती हूँ, मैं मुझे ये मैं यकीन के साथ कहती हूँ कि जो मेरी मदर है वो ये लॉटरी जीते जीतेगी।
Reminded me of visit to my grandmother's village. तो कुंती की इन बातों से मुझे अपना नानी हाल याद आ गया, मुझे अपनी नानी का गांव याद आ गया। There was a drought on, वहाँ पे खुश्क साली हो चुकी थी। And it was the month of Bhadon, yet not a single drop of water from the from the sky. और कौन सा महीना चल रहा था? ये बरसात के दिन चल रहे थे, ये मानसून के दिन चल रहे थे। और इन हमें पता है कि मानसून में बहुत ज़्यादा बारिश होती है, तीन चार आ, आ, महीनों में महीनों में ये बहुत ज़्यादा बारिश पड़ती है मानसूनों में। तो बहुत आ, एक भी कतरा भी नहीं पड़ा था इसके इस, इसके नानी हाल के गाँव में। तो क्या हुआ? The villagers had collected funds and invited all the unmarried girls of the village to sumptuous meal. तो इन गांव वालों ने फंड्स जमा किए, पैसे जमा किए, किस लिए, क्यों जमा किए? ताकि हम इनको क्या देंगे, आ, खाना देंगे। किनको खाना देंगे? जो दोशीज़ा अनमेरिड लड़कीज हैं उनको हम खाना देंगे। क्यों खाना देंगे? क्यों क्या? ताकि वो यहाँ पे दुआ करे। क्यों क्यों? क्योंकि इनकी जो दुआ है उनमें मैजिक होता है, वो उनकी कभी वो प्रेयर से वो कभी अनआंसर्ड नहीं होती है। तो इसी बिलीफ के साथ उन्होंने उनको खाना दिया। Three days later it rained cats and dogs. तो तीन दिन बाद बहुत ज़्यादा बारिश हो गई। It rained cats and dogs means यहाँ पे फ्रेज यूज हुई है, इसका मतलब है बहुत ज़्यादा बारिश हुई है, उतनी बारिश जो थमने का नाम नहीं लेती थी। There was definitely some mysterious power in the prayers of unmarried girls. जो ये कुंवारी लड़कियां हैं, शायद इनके दुआओं में बहुत ज़्यादा ताकत है, इनमें कुछ पावर छुपा है, ठीक है ना। तो ये कौन कहता है? ये स्कूल टीचर कहता है।
Looked at Vikram purposely and he looked at me. तो मैंने विक्रम की तरफ देखा और विक्रम ने मेरी तरफ। We made a decision in at the exchange of glance. हमने इशारों इशारों में एक फैसला किया। विक्रम से विक्रम ने बोला, okay we will tell you something. ए कुंटी, हमें आपको कुछ कहना है, but you don't tell anyone else. But मेहरबानी के, के लिए आप वो किसी को नहीं कहोगी। एल्स You are a good girl. छोड़ो उन पुरानी बातों के कुंटी, आप बहुत आ, अच्छी लड़की हो। And I know I know you would not, और मुझे पता है कि आपकी किसी को हमारा राज नहीं बोलोगी। I will help you with your studies and now and you will pass for sure. और मैं ये स्कूल टीचर कहता है कि मैं आपको मदद करूँगा पढ़ाई में और यकीन के साथ आप पास होगी इस साल। The thing is that both of us also bought a lottery ticket. बेटा कुंटी बेटा बात ये है कि हम दोनों ने, विक्रम ने और मैंने क्या खरीदी है, एक लॉटरी की टिकट खरीदी है। Pray to God for us as well. तो आप तो आ, माँ के लिए दुआ करती हो, हमारे लिए भी करो दुआ। If we win we will get some fine jewellery seriously. तो अगर हमने जीती, हमारे नाम पे टिकट निकली तो हम आपको क्या लेंगे, ज्वेलरी आपके लिए लेंगे, हम हम आपके लिए सोना चांदी लेंगे। Kunti could not believe her ears. मगर कुंटी ने इनकी बात का यकीन नहीं किया। We swore oath to make her believe. हमने कस्में खाए, कस्में खाए, क्या किस लिए उन्होंने कस्में खाई, ताकि इसको हम पर यकीन हो। She started to put on airs. तो उसने बोला कि नहीं मुझे आप पे भरोसा नहीं है, उसमें ये क्या कह रही हो आप। Finally it was only when we promised to cover with her her with diamonds and gold from head to toe that she relented and agreed to pray for us. पर जब हमने उसे बहुत ज़्यादा वादे किए, किस बात के, हम आपको सर से लेकर पाँव तक किससे ढक लेंगे, ज्वेलरी से, सोने चांदी से, तो उसने फिर वो राज़ी होगी हमारे आ, हमारे लिए क्या दुआ करने के लिए वो राज़ी हो गई। जहाँ वो टन से भी ज़्यादा, टन मीन्स बहुत ज़्यादा मिठाई को हज़म कर सकती थी एक साथ, बट उसने हमारा ये छोटा सा राज नहीं रखा, उसने सबको ये बता बता डाला, उसने उसने वो कीप नहीं किया हमारा secret. She ran inside and within seconds, वो इस वो सेकंडों में अंदर आ गई और हमारा जो राज राज था वो फाश फाश हो गया। The whole house had heard the news. तो पूरे घर ने, पूरे घर वालों ने ये ये खबर सुनी थी कि हमने क्या लॉटरी खरीदी है। Now each and every person including his mother, brother, uncle and father too started scolding Vikram. तो हर एक ने, किस किस ने, विक्रम की माँ ने, विक्रम के अंकल ने, विक्रम के फादर ने, सबने किसको डांटा, विक्रम को। I can not say whether this was because of Vikram luck or something else, who knows. हाँ, ये नहीं कह सकती कि ये विक्रम की आ, विक्रम का किस्मत था, विक्रम का विक्रम के लिए अच्छा था या कुछ और था, ये मैं नहीं कह सकता हूँ। Why do you keep landing yourself in such situation? तो इसको ये घर वाले कहने लगे, आपने इस सिचुएशन में अपने आप को क्यों डाला? He took the money and threw it in the water. और आपने जो आपने ये दस रुपया कहाँ पे लगाए, आपने ये ज़ाया किया, आपने ये कुएँ में फेंके। देखो उस टाइम जो दस रुपये थे बहुत ज़्यादा वैल्यू थी इनकी। वहाँ उस साल के दस रुपये और उस ज़माने के दस रुपये हमारे दस हज़ार एक ही कीमत, एक ही वैल्यू है। Where everybody in the house had purchased a ticket, what was the need for you to buy one? तो जब आ, हमारे घर घर वालों ने घर वालों में सबने खरीदी थी टिकट, तो आपको क्या मसला था, आपने क्यों खरीदी खरीदी? What would not you have got your share of the winning? जो आपको शेयर, अपना शेयर नहीं मिल, मिलेगा जब हम जीतेंगे। एंड you to, और आप भी मास्टर साहिब, और आप भी मास्टर साहिब, you are all the more foolish, तो आप इससे भी बेवकूफ़ निकले। What good can you teach the boys? हमें क्या, आप इस लड़कों को, लड़की को क्या सबक दोगी, इसको क्या नसीहत दोगी? You will only lead him astray. आपने बस इसे बर्बाद ही किया। हमें इसने इजाज़त दी आपसे घूमने फिरने की, बट हमें क्या सिला मिला? आपने इसे आप आपने इसे कहीं का नहीं छोड़ा, बर्बाद करके रखा इसको। When everybody in okay, Vikram was their darling son. तो विक्रम इनका एक एक लौता बेटा था, एक प्यारा प्यारा बेटा था। What more could they say to him? वो अब इससे ज़्यादा वो इसे डांट नहीं सकते थे। क्यों नहीं डांट सकते थे? If misfortune befell him by any chance, he did not eat for a day or two in resentment. अगर इससे वो इससे इससे भी ज़्यादा वो इसे कहते तो वो आ, खाना छोड़ देगा, वो रूठ जाएगा। I had to bear all the animosity. जो भी जलालत थी, जो भी ज़िल्लत थी, वो मुझे ही उठानी पड़ी। As if Vikram was losing his integrity in my company. क्यों इन, इनके घर वालों को लगा कि जो uh, मेरी कंपनी ने विक्रम को ख़राब कर डाला।
Nothing is given as freely as advice. The adage was being played out right before my eyes. तो इस सिलसिले में जब ये डांट हमको पड़ गई इस लॉटरी की टिकट ख़रीदने पर, तो इस टाइम पे मुझे एक पुरानी बात याद आ गई। एडेज मीन्स बहुत पुरानी बात, पुराने लोगों की बात। Nothing is given freely as advice. वो एडेज क्या थी कि दुनिया में कुछ मुफ्त नहीं मिलता है, किसके किसके बगैर? नसीहत के बगैर। वही मेरे आंखों के सामने इर्द गिर्द कर रही थी, मेरे दिमाग में वही वही एडेज गूंज रही थी। I remembered an incident from my childhood. मुझे अपने बचपन का एक वाक़ा याद आ गया।
It was the festival of Holi. ये किसका त्यौहार था? ये होली का त्यौहार था। A bottle of liquor has been bought. एक शराब की बोतल लाई गई। My uncle had come to visit. क्यों? क्योंकि मेरा मामू आने वाला था, मेरा मामू आने वाला था। I quietly went inside the room, poured uh, poured a sm- uh, poured a small amount of liquor into a glass and quickly gulped it. तो मैं चोरी चोरी छुपके छुपके से uh, कहाँ कहाँ घुस गया उस कमरे में जहाँ पे ये uh, शराब की बोतल रखी गई थी और मैंने थोड़ा सा शराब अपने गिलास में डाला और उसे मैंने पिया। तो क्या हुआ? The burning sensation was yet to subside. My eyes were still bloodshot when uncle entered the room. It was uh, as if I had beat, uh, been stuck in a tunnel that I had myself dug. तो ऐसे जब मैंने शराब पिया तो ऐसी बर्निंग सेंसेशन हुई। बट जब हम कोई कोल्ड ड्रिंक पीते तो वो गले में गले में वो सेंसेशन होती है। एक एक यही कहता है कि और शराब से मेरी जो आंखें हैं वो बहुत ज़्यादा लाल हो गई क्योंकि इसने पहली बार पी थी आ, पी थी। ओके और इसका इसी इसी सिलसिले में इसका अंकल इस रूम में एंटर हो गया। It was as if I had been stuck in a tunnel that I had dug uh, myself dug. मुझे ऐसा वहाँ पे फील हो रहा था कि जैसे मैं कोई गुफा खोद रहा हूँ, कि जैसे मैं कोई टनल खोद रहा हूँ। He got so angry with me that I turned pale. उसने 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 मुझसे इतना ज़्यादा गुस्सा किया कि मैं गुस्से वो मैं क्या मैं उस डर की वजह से मैं आ, पीला हो गया, मैं जर्द हो गया। Mother scolded me, मेरी माँ ने मुझे डांटा। Father scolded me, also rebuked me, मेरे बाप ने मुझे बेइज्जती की। I had to shed copious tear for their anger to abate. बस मैं क्या कर सकता, बस मैं अपने आंसू बहा सकता ताकि उसके उनका जो एंगर वो ख़त्म हो जाए। एंड then same afternoon, तो फिर इसी दिन के दोपहर में uncle was so drunk on the liquor that he began singing. तो मेरे मामू ने भी इस दोपहर में बहुत ज़्यादा शराब पी और वो शराब की हालत में, इस नशे की हालत में क्या कर रहा था, वो गा रहा था। Then सोबड, फिर रो रहा था। Then he abused mother, फिर उसने किसके के साथ बदतमीज़ी की, मेरी माँ के साथ बदतमीज़ी की। And run after my brother to hit him, तो और वो मेरे भाई के पीछे पीछे गया। क्यों? वो उसे मारना चाहता था। क्यों मारना चाहता था? When he try to stop him and finally he dropped on the floor unconscious, क्योंकि वो इसका भाई उसे रोकना चाहता था और और लास्टली उसको बहुत ज़्यादा चढ़ी हुई थी और फिर ग्राउंड गिर गया ज़मीन पर और बेहोश हो गया।
Vikram's father and uncle were both heretics who scoffed at any sort of worship. जो विक्रम का बाप था और उसका अंकल था विक्रम का, वो बहुत, वो दोनों हेरिटिक थे। वो किसी वो किसी पे बिलीफ नहीं रखते, किसी चीज़ पे वो बिलीफ नहीं रखते थे और वो कोई भी पूजा पाठ नहीं करते, वो कोई भी इबादत नहीं करते थे। प्योर एथिस्टिक्स, वो क्या थे? यानी यानी कि वो किसी वो, वो किसी भी धर्म या भगवान पर वो भरोसा नहीं रखते थे। But now both of them were devoted and firm believers in God. But अब क्या बन गए वो वो पक्के वो अपने धर्म के उसूलों पे चलने लगे। अब उनको भगवान पे भी भरोसा आ गया। ओके, हाँ, Vikram's father would set out in morning and to bath in Gangas and return home in the afternoon after offering worship in all neighbourhood temples. तो जो विक्रम का बाप था वो सुबह सवेरे गंगा में डुबकी लगा था, गंगा में नहाता था, क्योंकि गंगा तो हिंदुओं का पवित्र रिवर है। तो वो सुबह सवेरे सवेरे वहाँ जाता था, वो वहाँ में वो वहाँ पे वो डुबकी लगाता था। और क्या और और वो सारे जो इसके लोकेलिटी में जो ये टेंपल से मंदिर थे उनमें ये पूजा पाठ करता था और फिर सुबह निकलता था वो करने आ, और फिर आफ्टरनून दोपहर को वो घर आ जाता था। Sandalwood paste, okay, sandalwood paste smeared on his body. जो सैंडलवुड का जो पेस्ट था वो इसकी बॉडी पे हमेशा लगा होता था इन दिनों। His uncle bathed at home itself with warm water. जो इसका अंकल था वो घर वो गंगा नहीं जाता था, फिर कहाँ जाता था वो? फिर वो घर में वो घर में ही नहाता था, वहीं पे वो गर्म पानी से वो वहाँ पे नहाता था। And then sat down to chant the name of Lord Rama. और बैठता था बहुत देर तक। क्यों, किस लिए वो बैठता था? कि वो रामा रामा करता था, वो राम का मंत्र पढ़ता था। Despite suffering from earth fame. तो इसके बावजूद भी, घुटनों के दर्द होने के बावजूद भी वो बहुत देर तक क्या यही मंत्र पढ़ता रहता था रहता था किसके? रामा के। आफ्टर सनराइज, जब सनराइज के बाद जब आफ्ताब तुलू होता है, he would go to the park to feed ants. तो इसका अंकल कहाँ जाता था? वो पार्क में जाता था, क्या करने? आ, इन चींटियों को खाना देने। Later in the evening both the brothers would sit neck sit next to their doorway and listen to spiritual discourse with a great devotion till midnight. तो वो शाम होती वो होती वो का वो भजन सुनते थे, वो मंत्र सुनते थे। ये दोनों भाई बैठकर कहाँ में? आंगन में बैठते थे शाम से लेकर बराबर रात तक।
Vikram's elder brother Prakash had great faith in saints and sages. जो विक्रम का बड़ा भाई था प्रकाश, उसको बहुत ज़्यादा विश्वास था किन में? फ़कीरों में, पीरों फ़कीरों में। He used to visit monasteries and huts of sages to seek their blessings and his mother spent the entire day in worship. जो विक्रम था वो दिन भर चक्कर लगाता था गुफ-, गुफाओं में, आस्थानों में, टेम्पलों में, और वो किन की ब्लेसिंग्स लेता था? इन्हीं पीर फ़कीरों की। और जो इसकी विक्रम की माँ थी वो दिन भर इबादत करती रहती थी, बाथ्स एंड फास्ट्स, और भूखा, और वो आ, खाना भी नहीं खाती, भूखा रहती थी, और ज़्यादा ज़्यादा वो क्या करती थी, वो बहुत ज़्यादा वो नहाती भी थी, यानी कि अपने आप को वो पाक रखना चाहिए, साफ रखना चाहती है, जा-, चाहती थी। She loved to doll herself up but had turned to a complete nun these days. तो लॉटरी खरीद, खरीदने से पहले के दिनों में वो क्या करती, वो सजती संवरती थी, मेकअप करती थी, बट इन दिनों से वो बहुत ज़्यादा कोर्ट से में रहती है, बहुत ज़्यादा शाइस्तगी में रहती है, जैसी कोई नन हो। People say undeserving, people say undeserving greed is bad thing. तो लोग सही कहते हैं जो ये लालच है ये बुरी बला है, ब-, ब-, एक ये, अ, बुरी चीज़ है ये लालच। But somehow I feel that the faith, devotion and religiosity that we possess are only due to our hunger and greed. मगर जो हम इबादत करते हैं, जो हम इतने धार्मिक होते हैं, रिलीजियोस्टिक होते हैं, ये क्यों होते हैं? क्योंकि अपने हम अपने इस लालच की वजह से हम इतने ज़्यादा ग्रीडी बनते हैं, अपनी लालच की वजह से हम इतने ज़्यादा रिलीजियोस्टिक बनते हैं। Okay, our religions are surviving only because of our selfishness. और एक, और एक कहता है कि जो हमारे मज़हब है, कोई भी मज़हब, वो किस पे टका हुआ है? वो हमारे ख्वाहिशों की वजह से अभी, अभी, अभी क्या है, ज़िंदा है। अगर हमारे ख्वाहिश, हम, अगर हमारी ग्रीड नहीं होती, अगर हमारी लालच नहीं होती, तो ये मज़हब, तो ये, अ, रिलीजियस या गॉड वाड को हम नहीं मानते। क्यों होते? जब कोई, जब कोई भी दुख दर्द होता है तो हम, हमें खुदा याद हो, हो, आता है, नहीं कि दुख, दुख से, खुशी से ज़्यादा किस में खुदा याद आता है? दुख में। ठीक, यही कहना चाहिए, यही ये कन्वे करना चाहता है। It was new experience for me to discover how desire could have such a strong hold on the minds of people. और स्कूल टीचर कहता है, नरेटर कहता है कि अब मुझे पता चला कि लालच, लालच, लाल, लालच में इंसान कितने, कितने, कितना गिर सकता है, कितना नीचे वो गिर सकता है, कितने, कितने, कितना वो अपने आप को जलील कर सकता है। और इसलिए इस लालच ने इंसानों के माइंड पर क्या असर डाला है। Vikram and I also visited astrologers on and off. और विक्रम और मैं इन दिनों बहुत अक्सर जा रहे थे किन के पास? ज्योतिषियों के पास, एस्ट्रोलॉजर्स के पास। And made ourselves miserable by asking them questions. और अपने ये क्यों ये अपने हम आप, अपने आप को बहुत ज़्यादा तकलीफ पहुंचा, पहुंचा रहे थे उनसे क्वेश्चन करते हुए।
दोस्तों, उम्मीद है कि आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। अगर आप में से किसी ने लॉटरी का फर्स्ट, सेकंड या थर्ड पार्ट नहीं देखा है तो वो लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। और दोस्तों, इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करो, लाइक करो और इस चैनल को सब्सक्राइब करो। और अगर आप में से किसी को कोई क्वेश्चन क्वेश्चन हो तो वो कमेंट बॉक्स में कमेंट करें। अल्लाह हाफिज़, अपना ख्याल रखना।